हाव रूफिक्स सैमसंग S7H आटो रोटेट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तो स्वागर अब सभी का तेकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस में आटो रोटेट स्क्री और उसके बाद भी दोस्तो आप यहाँ पर अपने मुबाइल को रोटेट करने के कुशिश कर रहा है रोटेशन काम नहीं कर रहा है अगर दोस्तो ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है आपकी डिवाइस में तो आप दोस्तो इस वीडियो को अंतक जरू डेखेगा मैं आपको इस हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर अगर ऑटो रोटेट काम नहीं कर रहें त तो ठीक है अगर रिस्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों अगर सेम प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों नेक्स्ट सॉलुशन करना होगा तो नेक्स्ट सॉलुशन पर दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है तो आप दोस्तों अपने रिसेंट बटन पर क्लिक करें रिसे के वज़े से दोस्तों यह पर प्रॉबल्म आते हैं तो आप अपने रिसेंट एप्स को कि ओफ कर दीजिए ठीक है सारे सारे रिसेंट टेप किजिए कि करने के बाद दोस्तों दوبारा सेीचव करके देखिये कि आपका प्रप्रोब्लेब्म हुआए या नहीं हुआ है अगर उसके बाद भी दुस्तों प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप जाए दोस्तों आपने मोबाइल के सेटिंग पे का ऐब इस को राउन करते हुए दूस्तों जाये जेनरल मेंज्च्टमेंट के आपक्षिन पर and डेंड री सेट option select कीजिए और reset all setting पर जाके reset setting पर क्लिक कीजिए अपना pattern यहाँ पर बढ़ दीजिए pattern password जो भी आपने सेट किया हुआ है स्क्रीन लोग पे उसको add करने के बाद सारे setting reset हो जाएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है on कीजिए अपना portrait mode को यानि के auto rotate on करने के बाद दोस्तों दुबारा से चेक करके देखे solve हो जागा आपका problem ठीक है बाई एनी चांस अगर दुबारा से problem आ जाते तो simply जाए यह software सेनलगा, Thanks for watching